अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो आज का लेक्चर है वो DNA damage and repair biochemistry, तो इसको आज देखते हैं कि ये क्या और कैसे होता है। तो देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि what is the DNA damage. फिर आपको पता, फिर आप इसके बारे में समझे कि जब DNA damage होता है तो फिर उसका repair कैसे होता है। ठीक है, तो डीएनए जो डैमेज होता है वो दो, दो तरह से हो सकता है, दो तरीकों से। पहली बात कि structure of DNA can be damaged on exposure to chemicals and radiations. जब आपके डीएनए की स्ट्रक्चर के ऊपर, आपको पता है डीएनए की स्ट्रक्चर डबल स्टैंडर्ड होती है, ठीक है, और बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स लगे हुए होते हैं, एडेनिन, थायमीन, साइटोसिन, गुआनिन। तो एडेनिन, थायमीन, साइटोसिन, गुआनिन। तो जब ये कोई भी केमिकल या फिर रेडिएशंस, Ultraviolet radiation या फिर कोई भी हो गई, जब ये रेडिएशंस आपके स्टैंड के ऊपर पड़ती हैं, डीएनए के डबल स्टैंड के ऊपर पड़ती हैं, तो इसको डैमेज कर सकती हैं। जब ये रेडिएशंस आपके डीएनए के स्ट्रक्चर के ऊपर पड़ती हैं, स्ट्रैंड के ऊपर पड़ती हैं, तो इसको डैमेज कर सकती हैं डिफरेंट तरीकों से। और वो किन तरीकों से, कौन कौन से डैमेज होते हैं, अभी हम नीचे देखते हैं। ठीक है, अभी बस आप इतना देख लें कि वो इसको डैमेज कर सकता है, डीएनए को Ultraviolet radiation डैमेज कर सकती हैं, या फिर कोई भी केमिकल्स हों वो भी जब स्ट्रक्चर के ऊपर पड़ते हैं तो इसको डैमेज कर सकते हैं। पहला ये, ये तरीका क्या कि Ultraviolet radiation इसको डैमेज कर सकती हैं। दूसरा, <clears throat> mismatched bases can be paired up with each other during replication. अच्छा, आपको पता है जब डीएनए रेप्लिकेट करता है, डीएनए क्या करता है, रेप्लिकेट करता है, तो डीएनए की रेप्लिकेशन के दौरान जो है ना कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड बनते हैं। मतलब अगर एक स्ट्रैंड पे एडेनिन है तो दूसरे स्ट्रैंड पे थायमीन लगेगा, एट गर्ल्स कॉलेज। अगर सेट गुआनिन है तो साइटोसिन लगेगा, साइटोसिन है तो गुआनिन लगेगा, इसी तरह थायमीन है तो एडेनिन, तो मतलब एट गर्ल्स कॉलेज, तो एडेनिन के साथ थायमीन बॉन्ड बनाएगा, गुआनिन के साथ साइटोसिन बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, तो ये होता है, तो इसे कहते हैं कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड। लेकिन बाज़ दफ़ा क्या हो जाता है कि मिसमैच पेयर हो जाता है। मिसमैच पेयर का मतलब ये है कि डीएनए जब रेप्लिकेट कर रहा होता है, एक स्ट्रैंड से दूसरा स्ट्रैंड बन रहा है, तो एडेनिन के साथ क्या लगना चाहिए, थायमीन, लेकिन थायमीन की बजाय क्या लग जाता है, जी लग जाता है, या थायमीन की जगह पर ए लग जाता है। ठीक है, थायमीन की जगह पर सी, सी लग सकता है, कुछ भी लग सकता है, लेकिन थायमीन नहीं लगता। तो ये हो गया मिसमैच पेयर। हो सकता है जी के साथ सी लगना चाहिए, लेकिन जी के साथ ए लग सकता है, कुछ भी लग सकता है। तो बेसिस जो है ना, जो नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं, इनमें मिसमैच पेयर हो जाता है, यानी कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड नहीं बनते। एट गर्ल्स कॉलेज वाला सीक्वेंस नहीं आता। एट गर्ल्स कॉलेज का मतलब है एट के एडेनिन थायमिन के साथ बॉन्ड बनाएगा, गुआनिन साइटोसिन के साथ, at girls college, at girls college. तो ये वाला कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड वहां पर कंप्लीमेंट्री जो बेस पेयरिंग है वो नहीं होगी, मिसमैच बेस पेयर हो जाएगा।
अगर इस तरह की दो चीज़ें हो तो इससे हम कहते हैं DNA damage. तो ये क्या हुआ, DNA damage हुआ। या तो Ultraviolet radiation ने डीएनए को डैमेज किया या फिर मिसमैच्ड बेस पेयर हुए, तो डीएनए हो गया डैमेज। अच्छा, आपकी बॉडी में ना कुछ सिस्टम होते हैं जिसे हम कहते हैं Dna repair systems. जिन्हें हम क्या कहते हैं, Dna repair systems. कि अगर आपका डीएनए हो गया डैमेज, डीएनए भाई क्या हो गया है, डैमेज हो गया। अब हमने DNA damage को क्या करना है, repair करना है। इसे हमने क्या करना है भाई, repair करना है। Repair करने के लिए हमारी बॉडी में कुछ सिस्टम्स होते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपकी जो सेल है, सेल के अंदर डीएनए प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी होती है। डीएनए प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी होती है कि अगर कोई गलती हो गई है, let's suppose कोई मिसमैच हो गया है डीएनए रेप्लिकेशन के दौरान, डीएनए रेप्लिकेशन के दौरान मिसमैच हो गया है कि एडेनिन के साथ थायमीन लगना चाहिए लेकिन गुआनिन लग चुका है, तो आपके डीएनए के पास होता है जी प्रूफ रीडिंग कि ये इस तरफ ये स्ट्रैंड था, ये दूसरा स्ट्रैंड था, ये ऐसे इधर साइटोसिन, गुआनिन, थायमीन, एडेनिन, ये डीएनए पॉलीमरेज था, डीएनए पॉलीमरेज ऐसे आगे की तरफ बनाता हुआ जा रहा है। अब यहाँ तक ये पहुंचा, इसने कहा यार पीछे मैं कोई गलती तो नहीं कर आया हूँ, कहते हैं हाँ जी इधर पीछे गलती हो गई है, तो ये वापस जाएगा, इसको प्रूफ रीड करेगा, दोबारा प्रूफ रीडिंग कंफर्मेशन करेगा कि आया मैंने ठीक पुट किया हुआ है गलत पुट किया हुआ है। जब वो यहाँ पर पहुंचेगा देखेगा यार यहाँ पर तो मैंने गलती की हुई है, तो वहां पर वो एडेनिन फिर गुआनिन को रिमूव करेगा, गुआनिन रिमूव हो जाएगा और फिर वो गुआनिन की जगह पर क्या लगा देगा, थायमीन। तो इस तरह प्रूफ रीडिंग के जरिए वो उसको ठीक कर लेते हैं। देखें आपके डीएनए में कोई भी डैमेज हो तो आपकी बॉडी के डीएनए में एक repair मैकेनिज्म होता है, जैसा कि प्रूफ रीडिंग है। पहला हो गया प्रूफ रीडिंग, प्रूफ रीडिंग के जरिए वो इसको ठीक कर लेता है। अगर प्रूफ रीडिंग से भी ठीक ना हो और ये रेप्लिकेशन हो गया, डन हो गया, सेल आगे मूव कर गया, तो बॉडी में सम अंदर repair systems होते हैं जो ये जो ये डीएनए के डैमेज को क्या कर लेते हैं, करेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। But if these mistakes are not corrected, अगर ये मिस्टेक्स फिर भी ठीक नहीं हुई तो फिर ये काज कर सकती हैं कैंसर जैसी मुख्तलिफ डिजीज को। तो ये था आपका DNA damage और repair का ऊपर से आपका ओवरव्यू। तो मैं इसको एक बार फिर बोल देता हूँ, बता देता हूँ, तो गौर से सुन लें कि देखिए पहले DNA damage फिर Dna repair. सुन लें इसको, DNA damage फिर Dna repair, damage repair. और तीसरी चीज जो मैंने बताई वो ये कि repair ना हो तो क्या होगा, repair ना हो तो क्या होगा। चलो जी, DNA damage ये होता है कि Ultraviolet radiations या फिर मिसमैच्ड बेस पेयर हो जाता है, ठीक है, Repair कैसे होता है? Repair पहले तो proof reading, DNA polymerase proof reading कर लेता है। दूसरी चीज, इसके पास कुछ अदर repair system होते हैं हमारी, हमारे सेल के पास, डीएनए के पास repair सिस्टम्स होते हैं। अगर स्टिल भी आपका डीएनए repair नहीं हुआ, repair नहीं हुआ तो आपको कैंसर जैसी, ट्यूमर जैसी डिफरेंट डिजीज हो जाती है, ठीक है, म्यूटेशंस हो जाती है। आपकी क्या हो जाती है? म्यूटेशंस डीएनए के अंदर। That is called your DNA damage, DNA repair, and अगर repair ना हो तो क्या होगा। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से डैमेज होते हैं और हमारी बॉडी, हमारा जो सेल, हमारा जो डीएनए है उसमें उसका repair कैसे होता है, ठीक है। अगर repair ना हो तो कौन-कौन सी डिजीज हो सकती हैं। तो अब हम मूव करते हैं। आई होप सो दैट आपको समझ आ गया होगा कि what is DNA damage, how it is going to be repair, अगर repair ना हो तो क्या होता है। समझना है तो मुझे बताएं, मैं रिपीट कर देता हूँ। आई होप सो आसान से था। चलें आगे देखें, Dna repair. देखिए Dna repair दो तरह से होता है। आपको पता है डीएनए के दो स्ट्रैंड होते हैं, ये, ये। अगर दोनों स्ट्रैंड में मसला आ जाए, दोनों स्ट्रैंड में डैमेज हो जाए, इधर भी डैमेज है, इधर भी डैमेज है, अब इसको जो हम repair करेंगे उसे हम बोलेंगे Double strand repair. उसे हम क्या बोलेंगे? Double strand repair. लेकिन डीएनए के सिर्फ एक स्ट्रैंड में डैमेज हो, इधर डैमेज है और हमने इसको repair किया है, तो ये कहलाएगा Single strand repair. तो फिर सुन लें, डीएनए के दो repair system होते हैं। अगर दोनों स्ट्रैंड डैमेज हैं और दोनों को repair किया है तो इसे हम बोलते हैं Double strand repair. और अगर एक स्ट्रैंड डैमेज है, Ultraviolet radiation या एक स्ट्रैंड में मिसमैच्ड बेस पेयर है, इसे हम बोलते हैं single strand repair. Single strand damage and single strand repair. तो Single strand repair detail में देखें, इसमें ये नीचे कुछ नीचे वाली चीज इसमें इंक्लूड है। Single strand repair में कौन-कौन शामिल है? Single strand repair में जो सबसे पहली चीज आती है वो होता है आपका Thymine dimers, या फिर Thymine dimers repair, या फिर हम इसे बोल सकते हैं nucleotide excision repair. अब इसको पहले यहां से देख लें। देखें ये है जी आपका डीएनए डबल स्ट्रैंडेड, एक strand 3 prime to 5 prime, दूसरा स्ट्रैंड 5 प्राइम टू 3 प्राइम, दो स्ट्रैंड्स हैं। ये डीएनए का नॉर्मल स्ट्रैंड था ये वाला। अब नॉर्मल स्ट्रैंड के ऊपर क्या हुआ, Ultraviolet radiation पड़ी। जब इस डीएनए के ऊपर Ultraviolet radiation पड़ेंगी तो इसमें क्या हो जाएगा भाई, सिंपल सी बात है, DNA damage हो जाएगा। अभी हमने ऊपर देखा है DNA damage, डीएनए की स्ट्रक्चर डैमेज हो जाएगी। कैसे भला भाई? सबसे पहली चीज कि आपको पता है कि ये डीएनए का अगर डबल स्ट्रैंड है तो ये देखें थायमीन एडेनिन के साथ बॉन्ड बनाता है, इधर भी थायमीन एडेनिन के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। कौन से बॉन्ड बनाता है आपको पता है ये चीज।
हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। चलें जी देख लें, इधर देखें जी, ये ऊपर देख लें, इस नॉर्मल वाले में एडेनिन थायमिन के साथ, एडेनिन थायमिन के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। लेकिन अगर पड़ी Ultraviolet radiation इस डीएनए के स्ट्रक्चर के ऊपर तो डीएनए होगा डैमेज। अब जो आपका ये देखें यहाँ पर आपके Thymine dimers बन जाएंगे भाई। अब आप कहेंगे सर जी Thymine dimers क्या होते हैं, तो मैं कहता हूं कि Thymine dimers ये होते हैं कि देखें थायमीन को बॉन्ड बनाना चाहिए एडेनिन के साथ, इधर भी एडेनिन के साथ, कौन सा बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड। लेकिन वो ऐसा नहीं करता, ये ऐसा नहीं करते, इनको आपस में मोहब्बत हो गई है भाई, है ये समझ ले कि ये मेल फीमेल मेल फीमेल, इनको आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने चाहिए, है ना, मेल को फीमेल के साथ मोहब्बत होती है। लेकिन जब इनके ऊपर Ultraviolet radiation पड़ी तो इनका दिमाग खराब हो गया। अब मेल को मेल से मोहब्बत हो गई है, मेल को फीमेल से मोहब्बत नहीं रही, मेल को मेल से मोहब्बत हो गई है, तो ये दोनों आपस में डबल कोवलेंट बॉन्ड बना लेते हैं, डबल कोवलेंट बॉन्ड बना लेते हैं जी, और डबल बनाते हैं। तो जब ये आपस में डबल कोवलेंट बॉन्ड बनाते हैं तो दो थायमीन आपस में जुड़ गए, आपस में बॉन्ड बना लिया, इसे हम कहते हैं Thymine dimers. थायमीन से थायमीन हो गया और डाइमर से दो, तो दो थायमीन ने आपस में कोवलेंट बॉन्ड बना लेते हैं, इसका और थायमीन डाइमर। तो ये इस तरह आपका DNA damage होता है। तो मेरे ख्याल में समझ आ गया। जब Thymine dimers बनते हैं तो अब हमारी बॉडी में एक Thymine dimers repair system होता है, Thymine dimers repair system, या फिर इसी का दूसरा नाम है nucleotide excision repair होता है, nucleotide excision repair होता है। अब ये कैसे होता है जी? अब ये इस तरह होता है कि आपका जो है ना एक एंजाइम आता है जिसे हम बोलते हैं excision endonuclease enzyme, excision endonuclease enzyme, ये आपका एंजाइम आता है एक्सियन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम। ये एंजाइम आके क्या करता है कि ये एंजाइम आता है और ये एंजाइम इस थायमिन डाइमर को रिकॉग्नाइज करता है, पहचानता है कि Thymine dimers कहां पर है भाई, इसको ढूंढ रहा हूं मैं जी, मैं Thymine dimers को ढूंढ रहा हूं। ये ये repair system है आपकी बॉडी में। अब एक्सियन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम आता है, वो इस Thymine dimers को ढूंढ लेता है, रिकॉग्नाइज करता है जी ये यहाँ पर है जी, ये यहाँ पर पड़ा हुआ है, ये है जी, ये आपके डीएनए में जो है ना थायमिन डाइमर है। ये पहचान के दूसरा काम क्या करता है, वो कहता है मैंने पहचान लिया, वो कहते हैं पहचान लिया है तो फिर इसको दोनों तरफ से कट कर दो, इधर से भी कट कर दो, इसको इधर से भी देखें, ये था, ये ऐसे, तो ये थायमिन डाइमर बना हुआ था ऐसे, तो ये three prime five prime five prime three prime. तो मुझे बताएं ये इस साइड पे क्या होगा, इधर वो कहता है इधर मैं इसको कट कर देता हूँ, इधर कट कर देता हूँ क्योंकि ये थायमिन डाइमर है। वो कहता है मैंने इसको रिकग्नाइज किया और इसको मैंने कट कर दिया। अगर मैं जब कट करता हूँ तो इधर कौन सा एंड होगा, ये वाला, ये वाला एंड कौन, फाइव प्राइम है ना। अगर मैं इसको अलग कर लूँ, ये ये थ्री प्राइम, फाइव प्राइम, इसको भी अलग कर लूँ, ये थ्री प्राइम फाइव प्राइम, बीच वाला एंड रिमूव हो गया। और कहता है मैं जी इसने, इसका काम है रिकग्नाइज करना, Thymine डाइमर को रिकग्नाइज किया और ये देखें इधर से भी कट कर दिया, इधर से भी कट कर दिया। अब ये क्या हो गया, रिमूव। जब ये रिमूव होगा तो पीछे क्या रह जाएगा भाई, पीछे ये वाला हिस्सा खाली रह जाएगा। ये देखें आप, ये देखें उसने बीच वाले एक स्ट्रक्चर गैप कर दिया, ये देखें ऐसे ऐसे ऐसे, ये five prime three prime three prime five prime. अब ये देखें भाई, अब मुझे बताएं इधर है कुछ, इधर कुछ भी नहीं है, खाली है। अब आपका एक और एंजाइम आता है जो कि आपका डीएनए पॉलीमरेज होता है। डीएनए पॉलीमरेज आता है, डीएनए पॉलीमरेज का काम है कि three prime to five prime read करना। अब वो इस टेम्पलेट स्ट्रैंड को, जो कि स्ट्रैंड ठीक है जिसमें डैमेज नहीं है, उसको एज ए टेम्पलेट लेगा। यहाँ पर एडेनिन था, यहाँ पर भी एडेनिन था, वो एडेनिन को पढ़कर यहाँ पर भी थायमीन लगा देगा, यहाँ पर पढ़कर यहाँ पर भी थायमीन लगा देगा। तो अब ये दोबारा एडेनिन की थायमीन, ये अब मेल को फीमेल से दोबारा मोहब्बत हो गई है। तो ये अब इधर नेक लगा हुआ है, कट लगा हुआ है, बंद तो गया है, लेकिन ये जो स्ट्रैंड बनेगा न्यू वाला, इसको इधर भी जुड़ना है, इधर भी जुड़ना है, इधर कट है, सील नहीं हुआ, तो आपका डीएनए लाइगेज आता है और डीएनए लाइगेज आके इसको सील कर देता है। ये देखें दोबारा पैकिंग होगी और आपका डीएनए क्या हो गया, दोबारा से डीएनए का डबल स्ट्रैंड जो है ना वो, डीएनए का डबल स्ट्रैंड जो है ना वो प्रॉपर तरह से दोबारा बन गया। तो इसको एक बार फिर देख लें भाई, आसान सा है, बिल्कुल आसान है। देखें एक बार फिर देख लें। देखिए वो कहता है कि ये आपका डीएनए है, सिंपल, एडेनिन थायमीन, मेल को फीमेल से मोहब्बत है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है एडेनिन और थायमीन के दरमियान। Ultraviolet radiation पड़ी तो मेल को मेल से मोहब्बत हो गई है, फीमेल को उन्होंने छोड़ दिया, और थायमीन ने एडेनिन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बजाय आपस में डबल कोवेलेंट बॉन्ड बना लिया, ये देखें तो Thymine dimers बन गए। तो इसके बाद repair mechanism, nucleotide excision mechanism start होता है। एक्सीजन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम आता है, आके ये इस जो न्यूक्लियोटाइड है इसको दोनों तरफ से कट करके पहले रिकग्नाइज करता है, इसको रिमूव कर देता है, क्योंकि ये न्यूक्लियोटाइड को कट कर रहा है इसलिए इसे बोलते हैं एक्सीजन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, क्योंकि एंडोन्यूक्लियस जो एंजाइम है वो कटिंग कर रहा है न्यूक्लियोटाइड की, तो इसे इसलिए बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन एंडोन्यूक्लियस, क्योंकि न्यूक्लियोटाइड की कटिंग हो रही है तो न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन एंजाइम एंडोन्यूक्लियस है, तो ये समझ लें। उसके बाद जब ये रिमूव हो गया तो आपका डीएनए पॉलीमरेज आता है कि जो हिस्सा नहीं बना हुआ इधर वाला, इसको दोबारा इसको रीड करता है और एडेनिन को पढ़ के थायमीन, एडेनिन को पढ़ के थायमीन लगा देता है। अब ये देखें, ये था, ये था, ये था, बीच में नहीं था, बीच में भी बन गया ये, यहाँ पर थायमीन, यहाँ पर थायमीन, लेकिन इनमें कट है तो इनको सील कौन करेगा, जो कट लगे थे उसने कट लगाए थे। अब इनको सील करने के लिए डीएनए लाइगेज आएगा, सील कर देगा, तो इस तरह आपका ये क्या हो जाएगा, Thymine dimers क्या repair हो जाएगा। अच्छा, एक और मजे की बात, ब्रिज टू पैथोलॉजी की बात करें अगर हम, अगर, अगर ये ना हो, अगर आपका DNA damage हुआ और Thymine dimers बन गए, अब अगर आपके ये Thymine dimers ठीक ना हो, करेक्ट ना हो, क्यों? क्योंकि अगर आपका एक्सियन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम डिफेक्टिव है, आपकी बॉडी में ये डिफेक्टिव है, ये बना नहीं है या इसकी मिकदार कम है, ये डिफेक्टिव है, तो क्या होगा तब? तब जब ये एंजाइम ही नहीं होगा तब, तब ये क्या ये Thymine dimers रिमूव होंगे? नहीं, Thymine dimers आपके डीएनए में रह जाएंगे, यानी डीएनए में डैमेज रह जाएगा, डीएनए में डैमेज रह जाएगा। अगर डीएनए में डैमेज रह जाए तो उससे आपको ये वाली डिजीज होती है, जीरोडर्मा पिगमेंटोसम। आपको क्या हो जाएगा? जीरोडर्मा पिगमेंटोसम हो जाएगा। अच्छा, जीरोडर्मा पिगमेंटोसम में क्या होता है कि पेशेंट को जब वो Ultraviolet radiation उसके ऊपर पड़ती है तो उसको सेंसिटिविटी होती है, उसको अजीब सी, उसको वो सेंसिटिव होता है, Ultraviolet radiation को वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि जब Ultraviolet radiation पड़ेंगे तो उसको Thymine dimers मजीद बनना शुरू हो जाएंगे, तो वो सेंसिटिव होता है। तो एक्सेसिव फ्रैंकलिंग होती है, उसको चेहरे पे फ्रैंक, जब डॉक्टर उसको चेक करेगा, उसके चेहरे पे ना गौर से देखेगा तो उसको फ्रैकलिंग दिखाई देंगी, झुर्रियाँ टाइप दिखाई देंगी, मल्टीपल स्किन कैंसर होंगे उसको, उस पेशेंट को कॉर्नियल अल्सरेशन होगा, आई में जो कॉर्निया होता है उसके उसको अल्सर्स हुए पड़े होंगे। और इसको डायग्नोज कैसे करना है कि आप वाइट ब्लड सेल्स के अंदर जो है ना एंडोन्यूक्लियस एंजाइम चेक करेंगे। कौन सा? Endonuclease excision, excision endonuclease enzyme check करेंगे, इसका लेवल कम होगा कहाँ? वाइट ब्लड सेल्स के अंदर। तो आप कहेंगे कि इस पेशेंट को तो Thymine dimers है, DNA damage है, इसको तो ये, ये डिफेक्टिव है, तो ठीक है, तो इसको देखें, रीडिंग कर लेते हैं इसकी। Occurs in G1 phase, ultraviolet radiations causes formation of thymine dimers. So ये Thymine dimers क्या होते हैं कि जो एडजेसेंट Thymine dimers होते हैं वो आपस में, थाइमीन्स होते हैं वो आपस में बॉन्ड बना लेते हैं कोवलेंट। Thymine dimers एलिमिनेट होते हैं। स्टेप्स कौन से होते हैं? Excision endonuclease enzyme recognize the thymine dimers and makes a nick or cut in the phosphodiester bonds. आपको पता है डीएनए किस चीज का बना होता है? न्यूक्लियोटाइड्स का। ये, ये एक न्यूक्लियोटाइड, दूसरा न्यूक्लियोटाइड, और ये न्यूक्लियोटाइड आपस में फास्फोडाइस्टर के जरिए, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के जरिए ऐसे जुड़े हुए होते हैं। अगर ये फास्फोडाइस्टर बॉन्ड तोड़ दिए जाए तो ये वाला न्यूक्लियोटाइड रिमूव हो जाएगा। तो सेम here, ये जो न्यूक्लियोटाइड रिमूव हुए थे इधर उधर उसने फास्फोडाइस्टर बॉन्ड तोड़े। तो देखें आगे, on both sides thymine dimers and removes, uh, next, so क्योंकि ये निक लगाता है इसलिए इसको बोलते हैं nucleotide excision repair. DNA polymerase fills the gaps by synthesizing DNA in 5' to 3' direction using the undamaged strand as a template. DNA ligase seals nicks by making phosphodiester bonds. तो और अगर ये ना हो, repair ना हो, तो ब्रिज टू पैथोलॉजी क्या होगी? If thymine dimers are not repaired, removed due to defective excision endonuclease enzymes, it causes autosomal recessive disorder. ये autosomal होती है, ठीक है। जीरोडर्मल पिगमेंटोसम होती है आपको। क्लिनिकल फीचर्स क्या है? Extreme ultraviolet sensitivity, excessive freckling होगी आपको, मल्टीपल स्किन कैंसर्स होंगे और कॉर्नियल आपको, ये आप चार याद कर लें इसके क्लिनिकल फीचर्स, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, चारों क्लिनिकल फीचर्स आप याद कर लें इसके।
तो जीरोडर्मा, अब इसको डायग्नोज कैसे करेंगे कि वाइट ब्लड सेल्स के अंदर इसका लेवल कम होगा, इसका लेवल कम होगा। तो ये इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि वो आपको दे कि एक बच्चा आया है, सेवेंटी सेवन, सेवन ईयर्स ओल्ड था या टेन ईयर्स, फिफ्टीन ईयर कुछ भी था, उसको ये वाले सिम्टम्स थे, ठीक है, तो उसके आपने डायग्नोज करा, सिनेरियो में आपको बताएगा, तो वाइट सेल्स के अंदर ये एंजाइम डिफेक्टिव आ रहा, डिफेक्टिव आ रहा है, इसकी लेवल कम आ रहा है, तो बताएं उसको कौन सी डिजीज है, प्रॉब्लम क्या है। तो आप कहेंगे उसको Thymine dimers का प्रॉब्लम है और उसको जीरोडर्मा पिगमेंटोसम है। तो आई होप सो दैट कि आपको याद हो गया होगा। अब आसान सा था, मुश्किल था नहीं। ये वाला थोड़ा समझने वाला है, इसको ज़रा गौर से समझिएगा, Base excision repair. और हाँ, ये आपका जो है ना, ये कहाँ पे होता है, ये आपका G1 phase में होता है। ये Thymine dimers आपका कहाँ पे होता है, G1 phase में होता है। इसको देख लें आप, ठीक है। तो क्योंकि आपको पता है G1 phase होता है, फिर एस फेज होता है, फिर G2 phase होता है, फिर माइटोटिक फेज होता है। ये G1 phase के दौरान ये डैमेज भी होता है और repair भी उधर ही हो जाता है। तो अगला देखें Base excision repair, ये थ्रू आउट द साइकिल होता है। G1 phase में, एस फेज में, G2 phase में ये सारा होता रहेगा पूरे सेल साइकिल में, ठीक है। माइटोटिक फेज सब सारे में होता रहेगा। इसमें पता होता क्या है, इसमें ये होता है, आपको पता है कि हमने पीछे पढ़ा हुआ है कि साइटोसिन के ऊपर क्या होता है भाई, NH2 अमाइन ग्रुप होता है। अगर ये अमाइन ग्रुप रिमूव करें, अमाइन ग्रुप रिमूव कर दें तो पीछे साइटोसिन बन जाता है यूरासिल, यानी डी अमाइनेशन हो। क्या हो भाई, डी अमाइनेशन हो तो साइटोसिन से क्या बन जाता है आपका, यूरासिल बन जाता है भाई, साइटोसिन से यूरासिल बन गया। अब हम कहते हैं कि डीमाइनेशन हुई, साइटोसिन से यूरासिल तो बन जाता है, ये तो हमने देखा है, लेकिन ये तो होता है आरएनए के अंदर। अगर ये डीएनए के अंदर हो जाए भाई, किसके अंदर, डीएनए के अंदर साइटोसिन की डीमाइनेशन हुई और क्या बन गया, यूरासिल। तो क्या डीएनए के अंदर यूरासिल होना चाहिए? नहीं, डीएनए के अंदर यूरासिल एब्सेंट होना चाहिए। लेकिन अब डीएनए के अंदर यूरासिल हो गया, मतलब डीएनए क्या हो चुका है भाई, डैमेज। डीएनए क्या हो चुका है, डैमेज। अब हमने इसको repair करना है। कैसे repair करेंगे कि आपने इस यूरासिल को क्या करना है, रिमूव कर देना है और इसकी जगह पर दोबारा क्या लगाना है, साइटोसिन लगाना है। This is your repair mechanism. और इस repair मैकेनिज्म का नाम होता है Base excision repair. तो ये डैमेज कैसे हुआ समझ आ गया कि डीमाइनेशन हुई तो यूरासिल बन गया डीएनए के अंदर, तो डीएनए के अंदर यूरासिल नहीं होना चाहिए, तो DNA damage हो चुका है। अब इसको हमने repair करना है। तो देखें repair बड़ा आसान सा है। Repair कैसे होता है देखें, steps involve in base excision repair. सबसे पहले आपका एक एंजाइम आता है, ये देखिए ये डीमाइनेशन साइटोसिन की जगह पर आपका यूरासिल लग चुका है, तो गुआनिन के साथ यूरासिल होना चाहिए डीएनए में, सॉरी साइटोसिन होना चाहिए, लेकिन यूरासिल आ चुका है। तो आपका एक एंजाइम आता है जिसे हम बोलते हैं यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज, यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज। अब यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज आता है और आपके जो इधर जो इधर इस साइड पे जो आपका देखें इस तरह होता है ना, ये आपका एक न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोटाइड इधर फास्फेट लगे होते हैं, ये शुगर और इधर नाइट्रोजनस बेस होती है, है ना। ये आपका फिर दूसरा, ये ऐसे फास्फेट और इधर आपका नाइट्रोजनस बेस। ये कौन सी साइड होगी, ये थ्री प्राइम, ये फाइव प्राइम, ये आपस में बॉन्ड बनाएंगे फास्फोडाइस्टर, ठीक है। तो अब होता क्या है बेसिकली भाई, अब आपका एंजाइम आता है जिसे हम कहते हैं यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज। यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज, यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज आएगा कि वो कहता है इधर जो नाइट्रोजनस बेस है यहाँ पर होनी चाहिए साइटोसिन, लेकिन यहाँ पर क्या लग चुकी है, यूरासिल लग चुकी है। ये भाई यूरासिल लगी हुई है। अब वो कहता है भाई मैंने जो है ना इसको रिमूव कर, तो वो आता है यहाँ पर कट लगाता है और ये नाइट्रोजनस बेस रिमूव कर देता है। और यूरासिल कौन सी नाइट्रोजनस बेस होती है, पैरामिडीन के प्यूरिन, बताया मुझे, पैरामिडीन होती है भाई, ये तो हमने पढ़े हुए हैं, ये पैरामिडीन होती है। अब यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम ने क्या रिमूव किया है भाई, इसने नाइट्रोजनस बेस को रिमूव कर दिया है। जब ये नाइट्रोजनस बेस रिमूव करेगा, इधर इधर एक और नाइट वो लगा हुआ है, phosphate phosphate phosphate, five prime three prime, इधर नाइट्रोजनस बेस लगी हुई है, और न्यूक्लियोटाइड था। जब ये रिमूव हो गया, ये हो चुका है भाई रिमूव। अब ये वाला जो पेंटोज शुगर है, ये वाली जो शुगर है जिसके ऊपर फास्फेट लगे हुए हैं, पेंटोज शुगर है, ये बन जाती है, इसके ऊपर साइट क्रिएट हो जाती है एपी साइट। कौन सी site, AP site. AP site का मतलब है ए पैरामिडिनिक साइट, यानी वो वाली पेंटोज शुगर जिसकी जिसके कार्बन नंबर वन के ऊपर ए पैरामिडीन है, यानी वहां पर पैरामिडीन नहीं लगा हुआ। ए का मतलब नहीं, पैरामिडीन का मतलब पैरामिडीन नहीं है, क्योंकि पैरामिडीन क्या हो गया, रिमूव हो गई है, तो इसे हम बोलते हैं ए पैरामिडिनिक साइट। ओके जी, ए पैरामिडिनिक साइट क्रिएट हो गई। अब जो दूसरा स्टेप होता है वो होता है कि अच्छा अगर यहां से तो अभी तो रिमूव हुई है पैरामिडीन, अगर यहां से प्यूरिन रिमूव होती तो फिर इस साइड को हम एपी साइट ही बोलते हैं, लेकिन उस वक्त हम ए प्यूरिनिक साइट बोलते हैं, ठीक है, अगर प्यूरिन रिमूव होती, लेकिन यहाँ पर पैरामिडीन रिमूव हुई है, यूरासिल पैरामिडीन होती है, तो हम इसे बोलेंगे apyrimidinic site. Okay, next step क्या होता है भाई, अब नेक्स्ट स्टेप में ये होता है कि आपका क्या आएगा, एक एंजाइम और एंजाइम आएगा जिसे हम बोलते हैं जी AP endonuclease enzyme, AP endonuclease enzyme. अब एपी एंडोन्यूक्लियस एंजाइम आएगा, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को कट करेगा, लेकिन फाइव प्राइम एंड के ऊपर। तो कलर मैं कोई और कर लेता हूँ, ब्लैक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखें ये फाइव प्राइम एंड था, तो ये इसके ये फाइव प्राइम एंड के ऊपर अब इस जो ए एपी साइट वाला जो न्यूक्लियोटाइड है, पेंटोज शुगर है, उसको हमने रिमूव करना है। आपका एपी एंडोन्यूक्लियस फाइव प्राइम साइट पे कट करेगा और एक और एंजाइम आएगा एपी लाइएज, एपी लाइएज आके थ्री प्राइम साइट पे कट कर देगा। ये इसकी थ्री प्राइम साइट है ना इस वाले न्यूक्लियोटाइड की, ये फाइव प्राइम साइट होगी जहाँ पे फास्फोडाइस्टर, यहाँ पर थ्री प्राइम साइट, यहाँ पे हाइड्रोक्सिल। तो ये फाइव प्राइम साइट पे कौन कट करेगा, एपी एंडोन्यूक्लियस, और थ्री प्राइम साइट पे कौन कट करेगा, एपी लाइपेज। कट करने के बाद अब ये मुकम्मल जो एंडोन्यूक्लियस था, न्यूक्लियोटाइड था, ये क्या हो जाएगा, रिमूव। तो ये यहां से रिमूव हो जाएगा सारा। तो ये इसके रिमूव होने के बाद फिर आपका आएगा डीएनए पॉलीमरेज बीटा।
अब डीएनए पॉलीमरेज बीटा आएगा, इधर देखेगा जी लगा हुआ है, इधर देखेगा कुछ भी नहीं है, तो वो दोबारा 3 प्राइम टू 5 प्राइम रीड करेगा, 3 प्राइम टू 5 प्राइम रीड करेगा और 5 प्राइम टू 3 प्राइम इसको सिंथेसिस करेगा। जी देखेगा इधर क्या लगा देगा, सी, तो ये आपका क्या हो जाएगा, repair. अब repair तो हो चुका है, इसको सील कौन करेगा, ये जी की जगह पर सी, अब इसको सील कौन करेगा, तो डीएनए पॉलीमरेज एंड डीएनए लाइगेज आएंगे और वो इधर जी की जगह पर ये उसने दोबारा सी लगा दिया, सी नहीं यहाँ पे यू नहीं सी लगेगा, डीएनए पॉलीमरेज आएगा सी लगा देगा और डीएनए लाइगेज आके इसको सील कर देगा। तो ये है आपका Base excision repair. इसको Base excision repair क्यों बोलते हैं, क्योंकि आपके यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज ने आके आपकी बेस को रिमूव किया था यहाँ से, ये देखें बेस रिमूव हुई है ना, इसे बोलते हैं Base excision repair, यानी बेस को कट करते हैं फिर repair होता है। तो इसको एक बार फिर सुन लें, मेरे ख्याल में समझ आ गया होगा, तो सुन लें, चलें एक बार सुन लें कि सबसे पहले क्या होता है। यूरासिल ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम आता है, नाइट्रोजनस बेस को कट कर देता है, रिमूव कर देता है, तो पीछे एपी साइट, ए पैरामिडिनिक साइट यानी पेंटोज शुगर विदाउट पैरामिडिन। फिर आपका एपी एंडोन्यूक्लियेज आता है, 5 प्राइम साइट पे कट लगाता है, और एपी लाइपेज लाइएज आता है, 3 प्राइम साइट पे कट, इसको रिमूव कर देते हैं। फिर आपका क्या आता है, डीएनए पॉलीमरेज, वो जी को पढ़ के सी लगा देता है। फिर आपका डीएनए लाइगेज आता है, सॉरी डीएनए पॉलीमरेज बीटा इसको बनाएगा, जी को देख के सी लगाएगा और डीएनए लाइगेज इसको सील कर देगा, तो दोबारा से आपका ये बन जाएगा। तो रीडिंग आप इसकी कर लीजिएगा, ठीक है, आसान से। आगे देखें, नेक्स्ट है Mismatched repair. अब Mismatched repair क्या होता है, ये अभी Single strand repair चल रहा है, ठीक है ना। तो Single strand repair में पहला आपको कौन सा था, nucleotide excision, दूसरा base excision repair. Nucleotide excision में आपका Thymine dimer था और ए, आपके बेस repair में आपका क्या था, साइटोसिन की जगह पर यूरासिल, डीमाइनेशन हो रही थी डीएनए के अंदर, नॉट इन आरएनए। अब Mismatched repair, अब अब ये कहां पे हो रहा था, G1 phase में, ये थ्रू आउट द साइकिल। अब तीसरा आपके पास कौन सा है, Mismatched repair, ये आपका होता है एस फेज के दौरान। अब ये होता कैसे है और ये एस फेज के दौरान कैसे होता है भाई, बड़ा मजे का है भाई, सुन लें। क्योंकि आपको पता है कि जब डीएनए की रेप्लिकेशन होती है, during DNA replication there may be mismatched base pair, कि अब ये डीएनए की रेप्लिकेशन हो रही है, ये आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड है, यहाँ पर एडेनिन, थायमीन, साइटोसिन, गुआनिन है। अब न्यू स्ट्रैंड बन रहा है और मुझे बताएं डीएनए की रेप्लिकेशन कौन से फेज के दौरान होती है भाई, सेल साइकिल के, ऑफ कोर्स एस फेज के दौरान, है ना। एस फेज के दौरान आपका डीएनए और क्रोमोसोम्स की रेप्लिकेशन होती है, वो डबल होते हैं, ये सुन लें। अच्छा, अब एडेनिन की जगह पर उसने थायमीन लगाना था, डीएनए पॉलीमरेज ने लगा दिया, थायमीन की जगह पर एडेनिन लगाया था। अब उसने साइटोसिन की जगह गुआनिन लगाना था, लेकिन वो गलती से क्या लगा देता है, थायमीन, गुआनिन की जगह साइटोसिन। अब इससे यहाँ पर गलती हो गई है, ये है mismatched, mismatched DNA damage. DNA हो चुका है डैमेज, मिसमैच हो चुका है। <clears throat> अब क्या होता है, अब देखें, ये देख लें आप, वो कहता है यहाँ पर एडेनिन की जगह पर क्या आना चाहिए था, थायमीन, लेकिन क्या आ गया, गुआनिन। ये आपका मिसमैच डैमेज हो चुका है। अब इस मिसमैच डैमेज को <clears throat> repair कैसे करना है? पहली चीज तो ये कि आपका ये डीएनए पॉलीमरेज था, ये ऐसे रीड करता हुआ आ रहा है और ऐसे इसको सिंथेसिस करता हुआ जा रहा है। 3 prime to 5 prime read करेगा और 5 प्राइम टू 3 प्राइम सिंथेसाइज करेगा न्यू स्ट्रैंड को। ओके जी, अब अगली चीज, सॉरी ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम, ये ऐसे, ये ऐसे इसको बनाता हुआ आएगा। अब अगली चीज देखेंगे, अब वो कहता है मैं यहाँ पर पहुंच चुका हूँ, पॉलीमरेज कहता है डीएनए पॉलीमरेज के पीछे कोई मिस्टेक तो नहीं रह गई, ये वापस जाता है, इसको दोबारा प्रूफ रीड करता है, अगर कोई मिस्टेक रह गई है तो वो उसको ठीक कर देता है कि साइटोसिन की जगह पर थायमीन, तो साइटोसिन की जगह पर ये दोबारा गुआनिन लगा देता है। अगर इसकी बात करें तो एडेनिन की जगह पर गुआनिन लगा हुआ है, वो वापस जाएगा, प्रूफ रीडिंग करेगा और गुआनिन की जगह पर क्योंकि ए के साथ टी आना चाहिए वो टी लगा देगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर डीएनए प्रूफ रीडिंग भी ना हो तो फिर एक और मैकेनिज्म होता है जिसे हम बोलते हैं मिसमैच्ड repair बोलते हैं, वो होता है। अब वो कैसे होता है? वो कहता है जी मेरे पास दो जीन्स हैं, कौन से, H M S H two gene और H M L H one gene, ये मेरे पास दो जीन है। वो कहता है ये मेरे दो जीन एंजाइम्स को कोड करते हैं, उन एंजाइम्स का नाम भी यही सेम होता है, बस H M S H two G enzyme and H M L H one enzyme, ये जीन, ये दोनों जीन सेम एंजाइम को कोड करते हैं, सेम नेम। अब वो एंजाइम आते हैं, इस मिसमैच को रिकग्नाइज करते हैं और इसके यहाँ से फास्फोडाइस्टर बॉन्ड ऐसे कट करके इसको क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। अब आपका क्या हो गया भाई, रिमूव हो गया। जो मिसमैच repair था, ए की जगह पर जी लगा हुआ था तो इन्होंने जी को क्या कर दिया, रिमूव। अगर इधर की बात करें, सी की जगह पर वो कहता है टी लगा हुआ था तो इसने टी को क्या कर दिया, रिमूव। अब जब ये रिमूव हो जाएगा, अगला काम डीएनए पॉलीमरेज, पॉलीमरेज आएगा और ए के साथ ए को रीड करेगा और क्या लगा देगा, टी, टी लगा देगा। फिर डीएनए लगेज आएगा, इसको क्या कर देगा, सील कर देगा। तो आपका देखें ये था, ये ऐसे, यहाँ पर एडेनिन, यहाँ पर लेट्स सपोज जी आ गया, तो इसने आएंगे L M H S H two L M H, sorry H M L H one और H M S H two आएंगे, इसको पहले रिमूव करेंगे, रिमूव हो गया, फिर आपका क्या आएगा, डीएनए पॉलीमरेज एडेनिन को पढ़ के थायमीन लगा देगा। अब थायमीन तो बन चुका है, लेकिन ये सील कौन करेगा, ये वाला, ये डीएनए लगेज, तो डीएनए लगेज आके सील कर देगा। तो इस तरह आपका repair हो जाएगा। तो ये डीएनए मिसमैच repair था, तो आसान सा था। पहले मिसमैच repair होगा, पहले प्रूफ रीडिंग होगी डीएनए की, अगर नहीं तो ये इसको रिमूव कर देंगे और डीएनए पॉलीमरेज फिर दोबारा बना देगा और डीएनए लगेज सील कर देगा। चार चार स्टेप में हर एक जगह पर। तो देख लें, proof reading, but if still there is some mistakes there are prepared by in gene की वजह से, these mismatch repair are recognized removed from DNA strand by enzymes, और एंजाइम को कोड ये वाले जीन करते हैं, डीएनए पॉलीमरेज डीएनए लगेज आएंगे।
ठीक है, तो अगर ये ना हो, अगर अगर ये repair नहीं हो रहा, मतलब आपके ये जीन नहीं है, इनमें डिफेक्ट है, ये वाला एंजाइम नहीं है, डिफेक्ट है, तो Mismatched repair रिमूव होंगे? नहीं, वो तो इधर रह जाएंगे, एक एक के साथ जी रह जाएगा। अगर ये रह जाए तो आपको कौन सी चीज होती है? आपको होती है लिंच सिंड्रोम। क्या बोलते हैं इसको? पेशेंट को लिंच सिंड्रोम हो जाएगी। ठीक है, इसका दूसरा नाम होता है H N P C C, या इसी का फुल फॉर्म है हेरिडिटरी नॉन पोलिपोसिस कोलोरेक्टल कैंसर। आपको कोलोन और रेक्टम के कैंसर हो जाते हैं बार बार। तो अगर पेशेंट है उसको कोलोन और रेक्टम के कैंसर हैं, लार्ज इंटेस्टाइन के कैंसर हैं उस पेशेंट को, आपने चेक किया उसको लिंच सिंड्रोम है, तो आप समझ लें कि उसको क्या है, Mismatched repair है, ये उसको पेशेंट को हो सकता है। उसको आप फिर आप उसके ये एंजाइम्स का लेवल चेक करेंगे ब्लड में, ये एंजाइम्स का लेवल कम होगा तो आप कहेंगे ये पेशेंट को जो है ना इस जीन्स का डिफेक्ट है और उसको क्या हो गया, Mismatched repair हो गया, इसीलिए उसको ये कैंसर हो रहे हैं। तो ये आपका Single strand repair था, nucleotide excision repair, और उसके बाद आपका Base excision repair, और तीसरा आपका Mismatched repair. ठीक है, ये डैमेज कैसे होता है और वो repair कैसे हो रहा है, और अगर उनमें प्रॉब्लम हो तो, और कौन कौन से एंजाइम्स इन्वॉल्व हैं रिकग्नाइजेशन में और उसके repair में। ठीक है, तो ये हमने देख लिया। अब है हमारे पास Double strand repair, कि अब डीएनए के दोनों स्ट्रैंड में क्या हो गया अभी प्रॉब्लम, दोनों स्ट्रैंड में प्रॉब्लम है, अब इसको हमने repair करना है। तो डैमेज भी दोनों स्ट्रैंड में है, repair भी दोनों स्ट्रैंड में है, इसे कहते हैं Double strand repair. इसमें कौन कौन से शामिल है? सबसे पहली चीज Homologous recombination repair. अब भाई Homologous recombination repair कैसे होता है, इधर देख लें भाई, ये आपका डीएनए के इधर दो स्ट्रैंड आपको नीड पड़ेंगे। डीएनए के कितने स्ट्रैंड नीड पड़ेंगे आपको? दो स्ट्रैंड। एक ये वाला स्ट्रैंड है Double strand डीएनए, एक ये, एक ये DNA double strand, double stranded DNA, एक और डीएनए का मॉलिक्यूल, ये, ये डीएनए का मॉलिक्यूल, ये भी दूसरा डीएनए का मॉलिक्यूल है, Double stranded डीएनए। भाई अक्सर को समझ नहीं आता ये वाला, ये वाला अक्सर को समझ नहीं आता, गौर से सुन ले भाई। देखें भाई मैंने क्या कहा, मैंने कहा इसके लिए आपको दो, ये एक डीएनए, ये दूसरा डीएनए, दो आपको डीएनए नीड पड़ते हैं। ये डबल स्ट्रैंडेड एक डीएनए, ये दूसरा Double stranded डीएनए, यानी चार स्ट्रैंड है। ये एक डीएनए डबल स्ट्रैंडेड, ये दूसरा डीएनए Double stranded, ये एक दूसरे से homologous होते हैं, मिलते जुलते होते हैं। यानी इसका ये वाला three prime to five prime, तो इसका नीचे वाला three prime to five prime, और ये five prime to three prime, ये five prime to three prime, तो ये मिलते जुलते होते हैं, homologous होते हैं। दोनों क्या होते हैं? Homologous, एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं। अब होता क्या है भाई, अब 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 सुन ले, अब सुन ले, यहां तक समझ आ गया ना, ये वाला कंसेप्ट समझ नहीं आता अक्सर बच्चों को। अब देखें, ये वाला स्ट्रैंड में हुआ स्ट्री ब्रेक हुआ, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर ब्रेक हो गया भाई दोनों स्ट्रैंड में, क्योंकि मैंने कहा था दोनों स्ट्रैंड डैमेज होंगे, ये, ये डबल स्ट्रैंड, इधर भी डैमेज इधर भी डैमेज, ये यहाँ पर डैमेज हो गया, तो आपका डीएनए ऐसे रह गया, ये इधर डैमेज है भाई, ये ब्रेक हो गया, ये कट हो गया, तो डबल स्ट्रैंड में ब्रेक हो गया। तो जो पहले वाला डीएनए था उसके दोनों स्ट्रैंड में ब्रेक लग चुके हैं, ये कट हो चुका है। अब ये दूसरे वाला जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए था वो क्या है भाई, वो ठीक है, उसमें कोई मसला नहीं है। अब करना क्या है भाई, इसको ठीक करना है। वो कहता है भाई कैसे ठीक करूं, वो कहते हैं भाई तुम एक काम करो, वो कहते हैं हम भी दो हैं ये भी दो हैं, है ना। वो कहते हैं भाई तुम फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम हो, वो कहते हैं हाँ जी। वो कहते हैं नीचे वाला ढूंढो जिसमें थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम हो, है, अपना कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड ढूंढो भाई। डीएनए के स्ट्रैंड्स क्या होते हैं, दोनों स्ट्रैंड्स एंटी पैरेलल, कि अगर ये फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम है तो ये थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम होगा, है ना, उलट होंगे। वो कहता है भाई तुम अपना साथी ढूंढो, मैं अपना साथी ढूंढता हूँ। वो कहता है जी, ऊपर वाला कहता है जी मैं फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम हूँ, ठीक है जी, अब तुम अपना साथी ढूंढ लो थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम वाला। कहता है ठीक है जी मैंने ढूंढ लिया। तो ये देखें, ये ऊपर वाला फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम, ये वाला कहता है मैं फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम आ गया जी। कहता है अपना साथी ढूंढो, तुम्हारा साथी कौन सा है भाई? वो कहता है मेरा साथी है थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम वाला, ये थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम वाला जो ठीक था ये ठीक है, इसको कोई डैमेज नहीं हुआ। वो कहता है ये हम दोनों इकट्ठे मिल जाते हैं, चलें जी ये दोनों इकट्ठे मिल गए। अब ये दोनों इकट्ठे मिलने के बाद वो कहता है जी तुम मेरे पास आ गए हो, वो कहता है हाँ मैं तेरा साथी हूँ, मैं तेरा यार हूँ, मैं तेरे साथ आ गया हूँ। वो कहता है तुम एक काम करो कि मुझे यार repair कर दो। वो कहता है कैसे repair कर सकता हूँ? वो कहता है यार तुम तो यहाँ पर ठीक हो ना? वो कहता है हाँ जी। वो कहता है मेरा ये वाला हिस्सा रिमूव हो चुका है, कट हो चुका है। वो कहता है हम दोनों कंप्लीमेंट्री हैं, मतलब अगर तुम्हारा यहाँ पर टी लगा हुआ है तो डीएनए पॉलीमरेज अब आएगा। वो कहता है टी है तो मैं टी को देख के यहाँ पर क्या लगा देता हूँ, ए लगा देता हूँ। अगर जी है तो जी को देख के सी लगा देता हूँ। तो इसका जो वाला हिस्सा कट होगा वो क्या हो जाएगा, repair. अब नीचे वाला कहता है जी मैं थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम हूँ तो मैं अपना साथी ढूंढूं। कहता है तुम्हारा साथी कौन सा होगा, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम वाला, साथ साथ पड़े हुए हैं, तो ये आपस में मिलेंगे। तो ये वाला फिर इसको देख के डीएनए पॉलीमरेज के जरिए अपना बना लेगा। तो इस तरह स्ट्रैंड क्या हो जाएगा, कंप्लीट। इसमें किसी किस्म का कोई स्ट्रैंड लॉस भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं होता। तो समझ आ गया है? मैं इसको एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, तो देख लें इसको भी आसान से। देखें दो स्ट्रैंड नीड है, एक डबल स्ट्रैंड में निक लग गया, दोनों स्ट्रैंड, दोनों स्ट्रैंड डैमेज हो गए, ठीक है, ये इस तरह डैमेज हो गया। दूसरा स्ट्रैंड क्या था, नॉर्मल था बिल्कुल। अब वो कहता है कि, अब ये कहता है कि जी ये एक, और दूसरे वाला कहता है कि ये वाला, ये ग्रीन वाला कहता है मुझे यहाँ पे कट लगा हुआ है, तो मेरे साथी हो, मैं तुम्हें देखा अगर यहाँ पर थायमीन है तो यहाँ पर मैं एडेनिन लगा के इसको अपना पूरा कर लेता हूँ, डीएनए पॉलीमरेज और लाइगेज, ये पूरा हो गया। दूसरे की बात करें, दूसरा भी ऐसे, दूसरा भी ऐसे, वो दूसरे को पकड़ लेगा, ऐसे इधर हुआ कंप्लीट, इधर टी था, इधर ए लगाया, जी था, सी लगाया, जो भी था इसको सील किया, कंप्लीट किया, तो दोनों स्ट्रैंड्स कंप्लीट। फिर वापस ये अपने के पास चला जाएगा, ये अपने के पास चला जाएगा, तो इस तरह आपका होमोलोगस रिकम्बिनेशन हो जाएगा। ये एक दूसरे को देख के अपने स्ट्रैंड मुकम्मल कर लेंगे। आई होप सो दैट आपको समझ आ गया होगा। देखिए मैं इसकी रीडिंग करा देता हूँ। This mechanism requires two homologous, दो आपको डीएनए के मॉलिक्यूल, दोनों double stranded. A strand from damage double stranded is repaired, यानी एक स्ट्रैंड डैमेज से एक strand is repaired by using a complementary strand. ये अपना कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड ढूंढेगा। ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम है, कंप्लीमेंट्री इसका कौन सा होगा, नीचे वाला 3 prime to 5 prime. As a template, of course उसको एज ए टेम्पलेट लेगा, उसको देख के अपना बनाएगा। From second homologous double stranded, इससे नहीं बल्कि सेकंड वाले से, एक वाले से जो डैमेज है वो दूसरे वाले से अपना कंप्लीमेंट्री टेम्पलेट ढूंढेगा without any loss of nucleotide. तो कोई लॉस नहीं हुआ, उसने इसको देख के अपना बना लिया और ये वाला भी इसको देख के अपना बना लेगा, तो कोई लॉस नहीं। कहता है अगर डिफेक्टिव होमोलोगस रिकम्बिनेशन repair, अगर repair डिफेक्टिव है, causes breast and ovarian cancer, तो पेशेंट को ब्रेस्ट और ओवरी के, फीमेल को जो है ना ब्रेस्ट और ओवरी के कैंसर हो सकते हैं। ये with BRCA mutation, BRCA mutation मतलब आपका ब्रेस्ट, बी आर से ब्रेस्ट, सी ए से कैंसर, जीन 1, तो ब्रेस्ट कैंसर जीन 1 में म्यूटेशन हो जाएंगी, ब्रेस्ट कैंसर जीन 1 में म्यूटेशन होगी तो आपका ये repair सही तरह से नहीं होगा, तो पेशेंट को ब्रेस्ट और ओवरियन कैंसर होंगे। और पेशेंट को फैनकोनी एनीमिया भी होगा। फैनकोनी एनीमिया में क्या होता है कि आपका जो बोन मैरो होता है वो डिफेक्टिव हो जाता है। आपका बोन मैरो जितने भी बॉडी के सेल्स हैं, स्पेशली रेड ब्लड सेल्स, वो सही तरह से नहीं बनाता, तो आपको रेड ब्लड सेल्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो फैनकोनी एनीमिया हो जाता है आपको। तो आई होप सो दैट आपको समझ आ गया होगा। बस देख लें कि इसमें डीएनए के दोनों मैकेनि-, दोनों स्ट्रैंड में नीड होते हैं, दो स्ट्रैंड, एक स्ट्रैंड एक DNA damage दूसरे डी-, डीएनए के मॉलिक्यूल से अपने आप को ठीक कर लेता है, ठीक है। और अगर डिफेक्टिव हो तो आपको ओवरियन ब्रेस्ट कैंसर होंगे, इस वाले जीन में डिफेक्ट होगा, और फैनकोनी एनीमिया होगा, बोन मैरो डिफेक्टिव होगा, तो तमाम रेड ब्लड, क्योंकि रेड ब्लड सेल्स कौन बनाते हैं, सॉरी ब्लड सेल्स कहाँ बनते हैं, आपके बोन मैरो में, तो आपके सेल्स नहीं बनेंगे, सेल्स नहीं बनेंगे तो आपको एनीमिया हो जाएगा, तो इसे बोलते हैं फैनकोनी एनीमिया। तो ये था आपका होमोलोगस। एक और होता है जो होता है नॉन होमोलोगस एंड ज्वाइनिंग, ये बड़ा आसान है। उधर आपको दो स्ट्रैंड नीड थे, इधर आप कहते हैं कि ये डीएनए का डबल स्ट्रैंड था, इसमें क्या लगा, कट, यहां पर भी डैमेज, यहां पर भी डैमेज, तो ये इस तरह बन गया। डैमेज सेम है दोनों का, दोनों का डैमेज सेम है। अब यहां पर ये क्या है, डैमेज है, ये वाला हिस्सा भाई कट हो गया है। उधर जब ये वाला हिस्सा कट हुआ था तो उसने दूसरे डीएनए स्ट्रैंड से हेल्प ली थी और कोई भी हिस्सा रिमूव नहीं था, रिमूव नहीं हुआ था। अब ये कहता है कि इधर डैमेज, इधर डैमेज, इधर ये डैमेज है बीच में, वो कहता है इस वाले हिस्से को खींच के इधर मिला दो, इस वाले हिस्से को खींच के इधर, और इस वाले हिस्से को खींच के इधर, यानी इनको उठा के मिला दो। ये देखें इधर कट लगा, वो कहता है इसको उठा के इस तरफ कर दो, इसको उठा के इस तरफ कर दो, इसको उठा के इस तरफ, इसको उठा के इस तरफ, और उनका आपस में मिला दो, और बीच वाला जो हिस्सा लॉस हुआ वो लॉस हो, हो जाने दो।
जो लॉस हुआ उसको लॉस होने दो, उसको दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन इधर वो बन रहा था, ये इसको देख के, ये इसको देख के अपना हिस्सा बना रहा था, लेकिन इधर ऐसा कुछ भी नहीं है। इधर क्या था, इधर देख ले, ये ऐसे, ये ऐसे। अब वो कहते हैं भाई क्या करो, इस वाले इस एंड को उठा के इधर करो, इस वाले एंड को उठा के इधर करो, इनको आपस में मिला दो। अब कैसे भला, अब ये दोनों इधर उधर पड़े हुए थे, अब वो कहता है कि इस वाले एंड को उठा के इधर लेके आओ, इस वाले को उठा के इधर लेके आओ, और ये आपस में ऐसे मिल जाएंगे, पीछे शार्ट रह जाएंगे, तो ये कुछ लॉस हो जाएगा। इसको भी ऐसे करो, इसको भी ऐसे करो, तो जो वाला दरमियान में कट हो गया था उसको कट रहने दो, उसको दोबारा मत बनाओ। तो ये देखें, two ends of DNA fragments bring together, ये दो एंड्स इनको bring together to repair the double strand breaks, homology is not required, यानी दूसरा होमोलोगस रिक्वायर्ड नहीं है। And some DNA may be lost, of course जो दरमियान में लॉस हुआ था वो लॉस हो गया है, ये जो लॉस हुआ था ये दरमियान वाला लॉस हो गया, इसको दोबारा नहीं बनाया गया। Because the removal part of the DNA are not synthesized again. Defect, अगर इसमें डिफेक्ट आ जाए तो आपको इटैक्सिया टेलेंजेक्टेसिया हो जाता है। इटैक्सिया टेलेंजेक्टेसिया में क्या सिम्टम्स होते हैं वो आपको खुद बता रहा है। क्या होता है भाई, आपको इटैक्सिया होगा, आपको ब्रेन के प्रॉब्लम होंगे, कोऑर्डिनेशन में मसला होगा, आप सही तरह से खड़े नहीं हो पाएंगे, और आपको टेलेंजेक्टेसिया होगा, आपकी स्किन के ऊपर जो है ना, आपकी जो फेस की स्किन के ऊपर, फेस के ऊपर ना, तो आपको जो है ना वो ब्लड वेसल्स साफ दिखाई दे रही होंगी, छोटी छोटी ब्लड वेसल्स, ठीक है। तो ये आपका डबल स्ट्रैंड रिपेयर था। सिंगल स्ट्रैंड रिपेयर में तीन थे और डबल स्ट्रैंड रिपेयर में दो थे, homologous and non homologous. Homologous में दो आपको एक में डैमेज हुआ तो आपको दूसरा स्ट्रैंड नीड है, लेकिन नॉन होमोलोगस में डैमेज हुआ तो वो कहता है मुझे किसी की जरूरत नहीं, मैं खुद को आपस में मिला लूंगा, और जो हिस्सा मेरा लॉस रह गया वो लॉस रह जाएगा, उसको मैं दोबारा नहीं बना रहा। उस वाले में वो दोबारा बन रहा था। अगला देखिए Tumor suppressor gene, ये भी आपका डीएनए एक किस्म का रिपेयर होता है। Tumor suppressor gene, इसमें दो जीन होते हैं, P53 gene और रेटिनोब्लास्टोमा जीन। अब ये होता कैसे है भाई, ये देख ले यहाँ पर, ये आपका है G1 phase, ये आपका S phase, G2 phase और माइटोटिक फेज, आपको पता है। वो कहता है जो जीन कंट्रोलिंग होते हैं वो दो P53 और रेटिनोब्लास्टोमा जीन। पहले P53 की बात करते हैं। P53 आपका यहाँ पर बैठा हुआ है, जस्ट लाइक अ सिक्योरिटी, हाँ हाँ, इस एक सिक्योरिटी के तौर पर यहाँ पर दरवाजे में बैठा हुआ है। अब जब सेल जो है ना G1 phase complete कर लेता है और फिर दाखिल होना चाहता है S फेज में, कि मैंने जी G1 phase complete कर लिया है, मुझे S फेज में जाने दो, मैं S फेज में जाके ना डीएनए को रेप्लिकेट करना चाहता हूँ, डीएनए की रेप्लिकेशन करना चाहता हूँ, क्रोमोसोम्स की डुप्लीकेशन करना चाहता हूँ। वो कहता है ठीक है भाई तुम चले जाओ, लेकिन पहले मुझे बताओ कि तुम्हारे अंदर कोई गलती तो नहीं है, तुम्हारे अंदर कोई म्यूटेशन तो नहीं है, तुम्हारे अंदर कोई डीएनए का डैमेज तो नहीं है। वो कहता है डैमेज है। तो P53 कहता है भाई I am a security, मैं दरवाजे में बैठा हुआ हूँ, मैं आपको जो है ना एस फेज में नहीं जाने दूंगा, पहले वापस जाओ, अपनी करेक्शन करके आओ, डीएनए रिपेयर करके आओ। वो कहता है ठीक है जी, वापस जाता है और जाता है कि डीएनए रिपेयर नहीं करता, फिर वापस आ जाता है, फिर डैमेज है। वो कहता है यार वापस जाओ, मैं तुम्हें कह रहा हूँ डीएनए को रिपेयर करके आओ। वो जाता है, अगर रिपेयर करके आ जाता है तो ये फिर इसको गुजरने देता है, अब ये एस फेज में आ जाएगा और नॉर्मल साइकिल चलता रहेगा।
अगर वो फिर जाता है और फिर भी repair करके नहीं आता, फिर आता है, फिर P53 कहता है कि भी बहुत हो गया है, ये मेरी बात नहीं सुन रहा, kill this cell, shoot this cell. वो उस सेल को एपोप्टोसिस करा देता है। उस सेल क्या करा देता है? एपोप्टोसिस, ताकि जो सेल म्यूटेटेड है, जिस सेल में म्यूटेशंस हैं, जिस सेल में DNA damage है, उस सेल की डेथ हो जाए, किलिंग हो जाए। अगर ये डेथ ना हो तो ये वाला सेल, म्यूटेटेड सेल इस तरफ जाएगा, सारी म्यूटेशंस रहेंगी और म्यूटेशन से आपको उस सेल का क्या हो जाएगा, कैंसर हो जाएगा। तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं tumor suppressor gene, cancer suppressor gene, gene P53। देखें P53 gene is responsible for security and if G1 phase has mutations, अगर G1 phase में म्यूटेशंस हैं तो P53 acts as a barrier and doesn't allow the cell to enter to the S phase. वो कहेगा आप S phase में नहीं जा सकते, आप में क्या है, डैमेज है, आप इधर S phase में नहीं जा सकते, आप आगे नहीं जा सकते भाई, आप में डैमेज है, आप में म्यूटेशन है, आप वापस जाएं खुद को ठीक करके आए। अनटिल म्यूटेशंस आर रिपेयर्ड, वो कहेगा वापस जाओ म्यूटेशन ठीक करके आओ। अगर म्यूटेशंस ठीक हो गई हैं तो आप जाओ, but if these mutations are not corrected, अगर म्यूटेशंस ठीक नहीं हुई, वो उसको बार बार चांस देगा, यार वापस जाओ वापस जाओ, म्यूटेशंस ठीक करके आओ। अगर वो म्यूटेशंस ठीक करके आ जाएगा तो वेल एंड गुड, अगर उसने म्यूटेशंस ठीक नहीं की तो P53 gene induces apoptosis, उस जीन को बोलेगा कि भाई इसकी क्या कर दो, एपोप्टोसिस कर दो। तो आसान सा था, इधर बैठा हुआ है, अगर म्यूटेशन नहीं है तो गुजर जाओ, म्यूटेशन है तो आप नहीं गुजर सकते, म्यूटेशन नहीं है तो दो तरीका है, जाओ अपनी म्यूटेशन ठीक करके आओ फिर गुजर जाओ। अगर तुम अपनी म्यूटेशन ठीक नहीं कर रहे बार बार तो एपोप्टोसिस किलिंग कर दो ताकि कैंसर ना बने, म्यूटेशन ना बने, क्योंकि अगर ये म्यूटेटेड जीन आगे चला गया तो ये सारी म्यूटेशंस रहेंगी। तो सिंपल सी बात थी। अच्छा, अगर इस जीन पी P53 में डिफेक्ट है तो आपको फिर क्या हो जाता है, एटैक्सिया टेलेंजिएक्टेसिया, आपको बर्का वन हो जाएगा यानी ब्रेस्ट कैंसर, और आपको लाइफ लाइफ में नहीं, आपको सिंड्रोम क्या होता है ये, increase risk of certain types of cancer, ये भी कैंसर होते हैं, आपको कैंसर के रिस्क बढ़ जाते हैं और आपको वही ट्यूमर्स के रिस्क बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो अगर जीन P53 में डिफेक्ट हो तो आपको क्या क्या हो सकता है, एटैक्सिया टेलेंजिएक्टेसिया, बर्का वन, लेफ्रेमेनी, और आपको वही ट्यूमर्स वगैरह बन सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये कैंसर वगैरह के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो देखिए आसान है, P53 यहाँ बैठा हुआ है, यहाँ पर बैठा हुआ है, कंट्रोल कर रहा है, सिक्योरिटी है, दरवाजे में बैठी हुई है एस, एस के। अब G1 phase से सेल दाखिल होना चाहता है एस फेज में, ये बोलेगा भाई आप में कोई म्यूटेशंस तो नहीं है, उसको चेक करेगा, उसकी तलाशी लेगा, वो कहता है म्यूटेशन नहीं है, ओके, कहता है जाओ एस फेज में, कहता है वो देखता है इसमें म्यूटेशन है, कहता है वापस जाओ अपनी म्यूटेशंस ठीक करके आओ। अगर ये म्यूटेशंस ठीक करके आ गया तो कहेगा चलो जी चले जाओ अब। अगर वो म्यूटेशन ठीक करके नहीं आया तो उसको दोबारा बोलेगा म्यूटेशन ठीक करो, अगर वो दोबारा भी ठीक करके नहीं आया तो वो उसकी एपोप्टोसिस करा देगा, किलिंग कर देगा। अगर ये ऐसा ना करे तो म्यूटेशंस इधर आ जाएंगी, इधर से फिर म्यूटेशंस इधर, तो पूरे सेल में म्यूटेशंस हो जाएंगे और आपको कैंसर हो जाते हैं, ट्यूमर हो जाते हैं। तो इसीलिए ट्यूमर और कैंसर P53 नहीं होने देता, इसलिए इसको बोलते हैं जीन Tumor suppressor gene.
और अगर इसमें डिफेक्ट हो तो आपको इटैक्सिया इटैक्सिया टेलेंजिएक्टेसिया, आपको ऑफकोर्स कैंसर हो जाएंगे ना सारे भाई। जब इसमें डिफेक्ट होगा P53 में तो जितनी भी म्यूटेशंस होंगी वो G1 phase में, G1 phase से S phase में पूरे सेल में म्यूटेशंस होती रहेंगी और आपको क्या हो जाएंगे, कैंसर हो जाएंगे। तो दूसरा जीन आपका होता है रेटिनोब्लास्टोमा जीन, रेटिनोब्लास्टोमा जीन। अब, अब आप एक मजे की बात बताऊं आपको, आपको एक मजे की बात बताऊं। मजे की बात यह है कि जब सेल को G1 phase से S phase में दाखिल होना होता है तो उसको कुछ ग्रोथ फैक्टर्स नीड होते हैं। जब आपके सेल का G1 phase हो जाता है कंप्लीट, अब उसने जाना है S phase में, G1 phase complete हुआ, अब उसने क्या करना है, S phase करना है, ये सेल साइकिल के फेज है। अब उसने G1 phase से S phase में जाना है तो उसको ग्रोथ फैक्टर्स नीड होते हैं। जब सेल देखता है कि मैंने जो है ना G1 phase complete कर लिया तो कुछ ग्रोथ फैक्टर वो रिलीज करता है, ग्रोथ फैक्टर्स आते हैं सेल के ऊपर एक्ट करते हैं। जैसे ही ग्रोथ फैक्टर सेल के ऊपर एक्ट करते हैं तो आपका G1 phase बंद हो जाता है और आपका S phase start हो जाता है। अब, अब आपका यहाँ पर P53 का काम आपने देख लिया। अब यहाँ पर रेटिनोब्लास्टोमा भी बैठा हुआ है। रेटिनोब्लास्टोमा कहता है कि जी क्या चीज है भाई, रेटिनोब्लास्टोमा कहता है कि चीज ये इस तरह की है कि मसला क्या हुआ है। रेटिनोब्लास्टोमा कहता है कि इसमें म्यूटेशंस हैं भाई, G1 से म्यूटेशंस हैं और ये कहाँ जा रही हैं, S phase में जा रही हैं। वो कहता है मैं म्यूटेशंस को आगे नहीं जाने दूंगा, म्यूटेशंस को आगे नहीं जाने दूंगा। वो कहता है म्यूटेशन को तुम कैसे रोकोगे। रेटिनोब्लास्टोमा कहता है कि भी shut down this growth factors, वो इन ग्रोथ फैक्टर्स को प्रोड्यूस नहीं होने देगा। जब ये ग्रोथ फैक्टर्स ही नहीं बनेंगे तो क्या आपका G1 phase S phase में जाएगा? नहीं। तो रेटिनोब्लास्टोमा जब देखता है कि म्यूटेशंस हैं G1 phase में, सेल को S phase में नहीं जाना चाहिए, तो रेटिनोब्लास्टोमा सिर्फ एक काम करता है। वो काम क्या होता है कि रेटिनोब्लास्टोमा इन ग्रोथ फैक्टर्स को नहीं आने देता, इनको सप्रेस कर देता है, इनको सप्रेस कर देता है। जब वो इनको सप्रेस करता है, इनकी रेगुलेशन को नेगेटिव रेगुलेशन करता है, तो जब ग्रोथ फैक्टर्स ही नहीं आएंगे तो क्या आपका G1 phase से S phase में जाएगा? नहीं। तो म्यूटेशंस आगे नहीं जाएंगी, सेल आगे नहीं जाएगा, तो आपको कैंसर्स वगैरह नहीं होंगे। तो ये देख लें, Retinoblastoma gene is responsible for negative regulation, suppression of mutated cell cycle. अगर सेल साइकिल में म्यूटेशंस हैं तो उसको सप्रेस कर देगा, आगे नहीं जाने देगा। और सप्रेस कैसे करेगा? Through its ability to suppress the growth factors. वो ग्रोथ फैक्टर्स को सप्रेस करेगा। जब ग्रोथ फैक्टर्स नहीं होंगे तो G1 phase से S phase नहीं बनेगा, क्योंकि ग्रोथ फैक्टर्स का काम क्या होता है कि वो जब G1 phase complete हो जाता है तो ग्रोथ फैक्टर्स G1 phase से सेल को S phase में लेके जाते हैं। Required for entry of cells from G1 phase to S phase. क्योंकि RB और P53 gene दोनों genes inhibit the mutations to enter the cell.
यानी कि वो जो इधर म्यूटेशंस हैं उसको वो आगे नहीं जाने देती। So both genes prevent the formation of tumours, cancers, therefore these are called tumor suppressor genes. क्योंकि ये म्यूटेशंस को आगे नहीं जाने दे रही, कैंसर्स नहीं होने दे रहे, ट्यूमर्स नहीं होने दे रहे, इसलिए इनको Tumor suppressor genes बोलते होते हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो ये सेल साइकिल बनाया हुआ है कि सेल साइकिल में पहले आपका इंटरफेज होता है, इंटरफेज में तीन होती हैं, G1 phase, S phase, G2 phase, फिर आपकी माइटोसिस होती है। तो देख लें, अभी repair कर लें इसको, ओवरव्यू देख लें एक कि G1 phase में आपके कौन कौन से, G1 phase में क्या होता है भाई, एक हमने Thymine dimers पढ़ा, उसका repair पढ़ा, अगर repair ना हो तो आपको जीरोडर्मा पिगमेंटोसम हो जाएगा। और nucleotide excision repair यानी सिस्टेन डीमाइनेशन वो हमने पढ़ा। और उसके बाद हमने देखा ये जीन्स हमने देख लिए ये यहाँ पर होते हैं। उसके बाद हमने देखा डीएनए पॉलीमरेज प्रूफ रीडिंग कहाँ पे होती है, ऑफ कोर्स जहाँ पर रेप्लिकेशन होगी वहां पर प्रूफ रीडिंग होती है। फिर आपका Mismatched repair हमने देखा कि एम एस एच टू और एम एल एच वन ये जीन्स थे, ये Mismatched repair को ठीक कर रहे थे यहाँ पर जी टू फेज के दौरान। तो ये आपका होता है। तो अगर कोई चीज़ समझ नहीं आई तो बता दें, या कोई कंसेप्ट रह गया तो बता दें मुझे। देखिए आसान सा है, पहले हमने DNA damage देखा, फिर Dna repair देखा, फिर Dna repair ना हो तो क्या होगा, फिर DNA damage और repair single strand तीन तरह के थे, Thymine dimers या nucleotide excision repair क्या होते हैं, ब्रिज टू पैथोलॉजी क्या थी, फिर Base excision repair क्या होते हैं और कैसे repair होते हैं, और फिर उसके बाद हमने मिसमैच ये तीन थे, इसकी पैथोलॉजी देखी हमने। फिर उसके बाद डबल स्ट्रैंड में Homologous और नॉन Homologous थे। तो उसके बाद हमने जीन्स देखे, कौन से gene, tumor suppressor genes, retinoblastoma और P53 genes, ठीक है। बाकी इनको हम जो है ना डिटेल में आगे जाके देखेंगे दोनों को, जीन P53 और रेटिनोब्लास्टोमा के ये बेसिकली काम करते कैसे हैं, ठीक है। आगे हम इनको Biochemistry में डिटेल में देखेंगे। अभी इतना आपके लिए इतना काफ़ी था कि इनके आप नाम देख लें, क्योंकि ये ट्यूमर को सप्रेस कर रहे हैं तो इनको हम Tumor suppressor genes बोलते हैं। तो बताएं कोई चीज़ समझ ना आई हो, कोई चीज़ रह गई हो या कोई क्वेश्चन हो तो बताएं मुझे। जूम पे समझ आ गया भाई, जल्दी रिस्पॉन्स क्या करें, ठीक है। ओके जी, ओके, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, ओके, क्लास डिसमिस, ख्याल रखें अपना।